नमस्कार, मैं हूं अजीत आनंद। आप देख रहे हैं JANWANI NEWS. आइए नजर डालते हैं दिन भर की खास खबरों पर। रेसलर निशा दहिया हत्याकांड का आरोपी कोच पवन को पुलिस ने दबोचा। हरियाणा के सोनीपत में हुआ था हाई प्रोफाइल हत्याकांड। सलमान खुर्शीद की किताब पर बवाल गहराया। कांग्रेसी नेता ने किताब में हिंदुओं की तुलना आईएसआईएस और बोको हरम जैसे आतंकी संगठन से की है। राजस्थान यूपी पर कांग्रेस पार्टी का मंथन शुरू। सोनिया गांधी से मिलने पहुंचे भूपेश बघेल और सचिन पायलट। बंगाल में गोतस्करी कर रहे बांग्लादेशी घुसपैठियों को बीएसएफ ने रोका तो लोहे की राड से किया हमला। फायरिंग में दो तस्कर ढेर। मुठभेड़ में आतंकी रियाज हुआ ढेर। श्रीनगर में फिदायीन हमले की रच रहा था साजिश। कुलगाम में मुठभेड़ के दौरान मारा गया आतंकी शिराज मौलवी। जहरीली धुंध की चादर में लिपटा दिल्ली एनसीआर, बहुत खराब श्रेणी में पहुंचा एक्यूआई। भारत बायोटेक की कोरोना वायरस वैक्सीन कोवाक्सिन की दुनिया ने माना लोहा। मेक इन इंडिया की वैक्सीन पर मेडिकल जर्नल लांसेट स्टडी में हुआ बड़ा खुलासा। 24 घंटे में कोरोना के 12,516 नए केस, 500 के पार हुई मौत। न्यूजीलैंड के खिलाफ भारत की टेस्ट टीम का ऐलान। पहले मैच में रहाणे करेंगे कप्तानी, दूसरे मैच से लौटेंगे विराट कोहली। उत्तराखंड में टिहरी के बीजपुर पनियाला मोटर मार्ग पर नदी में गिरा वाहन, दो लोगों की घटनास्थल पर मौत। कांग्रेस पार्टी के नेता राशिद अलवी पर आरोप, जय श्री राम बोलने वालों को कहा राक्षस। अलवी पर भड़के भाजपाई, सोशल मीडिया पर जारी किया वीडियो। जाह्नवी कपूर ने दुबई के बीच पर किया लुंगी डांस, सोशल मीडिया पर शेयर की बिकनी फोटोज। गाजियाबाद में मुठभेड़ के दौरान पकड़े गए सात बदमाश, सभी आरोपियों के पैर में एक जगह लगी गोली। शेयर बाजार में सेंसेक्स सात सौ सड़सठ अंकों की बढ़त के साथ बंद, निफ्टी फिर 18,000 के पार पहुंचा। भारतीय डाक विभाग खोलेगा 3,114 नए पोस्ट ऑफिस, केंद्र सरकार की मिली मंजूरी, बीमा क्षेत्र की निजी कंपनी से हुआ करार। आम आदमी पार्टी ने जारी की 10 उम्मीदवारों की पहली सूची, पंजाब के सभी मौजूदा विधायकों को मिला टिकट। देहरादून में पुलिस ने कश्मीरी छात्रों को उठाया, सुरक्षा एजेंसियों से मिले थे इनपुट। मुजफ्फरनगर में हुआ बड़ा सड़क हादसा, एसआई की परीक्षा देने जा रहे परिवार के चार सदस्यों की मौत, गांव में पसरा मातम।
एआईएमआईएम प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी ने सपा मुखिया अखिलेश यादव पर साधा निशाना, बोले आजम खान के साथ सपा ने अन्याय किया। बॉलीवुड डायरेक्टर अनुराग कश्यप की बेटी आलिया कश्यप अपने बॉयफ्रेंड संग बीकानेर में मना रही वैकेशन, सोशल मीडिया पर वायरल हुई रोमांटिक तस्वीरें।